Hello everyone, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का करंट अफेयर्स के इस सेशन में। और जिन लोगों को मेरे करंट अफेयर्स के वीडियोस नहीं मिल रहे हैं वो लोग चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करेंगे, सो that मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उनके पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो देखो, करंट अफेयर्स का क्वेश्चंस का हर एग्जाम में रेशियो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, आपको भी पता होगा। तो करंट अफेयर्स को डेली बेसिस पर पढ़ोगे तभी जाकर कुछ फ़ायदा मिलेगा। एक साथ आप बहुत सारा करंट अफेयर्स नहीं याद कर सकते, तो आपको डेली का अगर एक वीडियो जो मैं जो मैं रेगुलर आपके लिए बनाता हूँ मॉर्निंग में, अगर वो छः से आठ के बीच में वीडियो मैं डालता हूँ, अगर उस मॉर्निंग में ही आप उस करंट अफेयर्स के वीडियोस को देख लेते हो तो पूरे दिन का आपका टेंशन ख़त्म हो जाता है। शुरू करते हैं आज का वीडियो जो कि इम्पोर्टेंट है इन सभी एग्जाम्स के लिए। और यहाँ पर आपको टेलीग्राम चैनल पर इसका पी डी एफ भी अवेलेबल हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, हाल ही में किस राज्य ने आदेश जारी किया है कि सड़क दुर्घटना के मामले में सरकारी अधिकारी ऑब्लिक कर्मचारी अपने निकट दुर्घटना के शिकार लोगों को अस्पताल पहुंचाने के लिए अपना वाहन देंगे? बहुत ही अच्छा पहल है ये, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बनता है, हर एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस भी हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी कि मणिपुर में ऐसा डिसीजन लिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्यारह राज्यों द्वारा अप्रैल दो हज़ार अठारह में गुवाहाटी घोषणा पत्र, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, गुवाहाटी घोषणा पत्र का के संबंध में निम्नलिखित किस से है? गुवाहाटी घोषणा पत्र का संबंध बताना है आपको। तो देखो, I hope आप लोगों ने इसका सही आंसर टिक कर दिया होगा। तो इसका देखो सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि सड़क सुरक्षा परमिट व शुल्क। अगला क्वेश्चन देखते हैं तीसरा, पृथ्वी दिवस दो हज़ार अठारह की थीम क्या है? तो दो हज़ार अठारह वाले की थीम क्या है जल्दी से कमेंट करके बता दो। I hope बहुत सारे लोगों को पता होगा। इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी कि प्लास्टिक प्रदूषण की समाप्ति। अगला क्वेश्चन करते हैं चौथा नंबर, आपराधिक विधि संशोधन अध्यादेश दो हज़ार अठारह के प्रावधानों में क्या शामिल नहीं है? तो इनमें से शामिल जो है वो नहीं बताना है, जो शामिल नहीं है वो आपको बताना है। तो सभी को पता चल गया होगा क्योंकि मैंने टेलीग्राम पर ये वाली न्यूज़ पोस्ट की थी कि सोलह वर्ष से, सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आप देख सकते हैं सोलह वर्ष से कम उम्र की लड़कियों के सामूहिक बलात्कार के मामले में फांसी की सजा, ऐसा कोई प्रावधान नहीं किया गया है, बाकी सारे प्रावधान किए गए हैं। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिविल सर्विसेज यानी कि सिविल सेवा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर आपको मिल गया होगा, आंसर इसका बी, इक्कीस अप्रैल को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी को आदि शंकराचार्य हिंदुज्म ग्रेटेस्ट थिंकर की प्रथम प्रति इक्कीस अप्रैल दो हज़ार अठारह को सौंपी गई है। इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका देखो सही आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर बी इसका सही हो जाएगा, श्री पवन वर्मा जी इसके लेखक हैं। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर वो निकल कर आया है। सातवां क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय कैबिनेट पुनर्संरचित राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान को मंजूरी दी। इस अभियान की समाप्ति तिथि क्या होगी? तो देखो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, यानी कि इकतीस मार्च दो हज़ार तीस इसकी समाप्ति का दिवस होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा इक्कीस अप्रैल दो हज़ार अठारह को ई आर ओ और ए ई आर ओ सर्टिफिकेट कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है? तो I hope इसका आंसर आपको पता होगा, सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, चुनाव आयोग। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस जगह पर इक्कीस अप्रैल दो हज़ार अठारह को ध्वनि से शब्द और चिन्ह नामक प्रदर्शनी का उद्घाटन हुआ है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसका सही आंसर हो जाएगा बी, यानी कि मुंबई। एंड I hope बहुत सारे लोगों ने इसका सही आंसर दिया होगा। तो देखो आपको करंट अफेयर्स का ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि बार बार ऐसे वीडियोस के लिए आपको बार बार खोजना नहीं पड़ेगा। नवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जगह पर तंबाकू के सभी रूपों के चबाने पर एक साल के प्रतिबंध कर दिया गया है? तो ये हुआ है भारत की राजधानी यानी कि दिल्ली में, जहां पर हर तरीके के प्रोडक्ट्स को चबाने पर मना कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, मोनोन्यूक्लियोसिस को निम्नलिखित में से किस रोग से जाना जाता है? सो गाइस इसका सही आंसर हो जाएगा किसिंग डिजीज, डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखो आज की डेट के पिछले चौबीस घंटे के मैक्सिमम जितने क्वेश्चन बन सकते हैं मैं वो यहाँ पर लेकर आता हूँ, तो गलती से भी ये वीडियो मिस मत करना कभी भी, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से आपको मिलने वाले हैं। जनरल साइंस में प्रकाशित एक शोध के अनुसार आकार पूर्वाग्रह विलुप्ति के कारण निम्नलिखित में से कौन सा स्तनधारी अगले दो सौ वर्षों में पृथ्वी पर सबसे बड़ा स्तनधारी जंतु हो जाएगा? दो सौ साल के बाद की बात हो रही है, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा सी, गाय। गाय की बात हो रही है जो कि दो सौ साल में सबसे बड़ा होने वाला है, ऐसा रिपोर्ट में आया है। बारहवां नंबर क्वेश्चन करेंगे, आर्थिक विशेषज्ञों के मुताबिक किस देश की अर्थव्यवस्था दो हज़ार पच्चीस तक सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था बनेगी? तो यहाँ पर none other for India, Bharat यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, जिसको आपको टिक करना है। हाल ही में कुल कितनी बहुमूल्य कंपनियों का बाजार पूंजीकरण इक्यानवे हजार एक सौ तिरपन करोड़ बढ़ा है? तो देखो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि छह कंपनियों का ऐसा बढ़ा है। अगला क्वेश्चन, जन धन अकाउंट में डिपॉजिट कितने हजार करोड़ के पार हो गया है? बहुत बड़ी बात है ये कि ये जो डिपॉजिट है वो अस्सी हजार करोड़ लोगों के पार हो गया, अस्सी हजार करोड़ रुपए के पार हो गया है। बहुत अच्छी पहल थी यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की। इनमें से किस बैंक को चौथी तिमाही में चार हजार सात सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ है?
तो देखो इसका सही आंसर हो जाएगा H D F C bank, जिसको इतना फ़ायदा हुआ है, मुनाफा हुआ है, तो बहुत ही अच्छी बात है ये। इनमें से किसने चौबीस घंटे के भीतर रेप पर फांसी के अध्यादेश को मंजूरी दी है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा रामनाथ कोविंद जी, जिन्होंने अध्यादेश को मंजूरी दे दी है। तो I think ये एक बहुत ही अच्छी पहल है जिसको हमें स्वागत करना चाहिए। इनमें से किसने राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम का मसौदा जारी किया है? तो देखो इसका सही आंसर हो जाएगा केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस देश ने यू एन की एन जी ओ समिति समेत छह संस्थानों के चुनाव जीते हैं? तो इसका सही आंसर सभी को पता होगा, कोई और देश नहीं बल्कि हमारा देश भारत है। विदेशी मुद्रा भंडार पहली बार कितने अरब डॉलर के पार चला गया है? तो गाइज यहाँ पर सही आंसर I think बहुत सारे लोग दे लेंगे, क्योंकि हम लोग पहले से ये क्वेश्चन कर चुके हैं। चार सौ छब्बीस अरब डॉलर यहाँ पर आंसर हो जाएगा। कॉमनवेल्थ गेम्स राष्ट्रमंडल शासनाध्यक्षों की बैठक आयोजित की गई है। तो बीसवें क्वेश्चन का आंसर है लंदन, सभी को पता है, एक बार हम लोग इस क्वेश्चन को कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, फॉर्चून की पचास मशहूर हस्तियों की लिस्ट में मुकेश अंबानी को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये क्वेश्चन एक बार फिर से कर चुके हैं, यहाँ पर चौबीसवां स्थान हासिल हुआ है, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। और गाइस आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि इसमें जितने भी क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं सब इंपॉर्टेंट हैं और सभी एग्जाम्स में पूछे जाने के इनके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और इस वीडियो को रेगुलर देखना सो that आपका मैक्सिमम यहाँ पर प्रॉफिट हो सके। और इसका पी डी एफ आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल से जुड़ेंगे तो वहाँ पर आपको इसका पी डी एफ भी मिल जाएगा। So guys, thanks for watching this video, once again thank you.